Hello friends, welcome to my YouTube channel MPPSC online classes. आज के हम इस वीडियो में, जो कि हमारा लेक्चर नंबर 9 है RIVER SYSTEM OF INDIA का, उसमें रिवर महानदी के बारे में बात करेंगे। रिवर महानदी हमारी कौन सी? ये हमारी ईस्ट फ्लोइंग रिवर है जो कि बे ऑफ बंगाल में ड्रेन करती है। ठीक है, ये रिवर हमारी छत्तीसगढ़ और उड़ीसा से ही बस फ्लो करती है, मतलब ये दो जो हमारी स्टेट्स हैं यहाँ पर ही ये रिवर फ्लो करती है। छत्तीसगढ़ से ओरिजिनेट होती है और उड़ीसा के थ्रू ये ड्रेन कर जाती है बे ऑफ बंगाल में। ये रिवर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके हमको जो इम्पोर्टेंट बातें हैं, ठीक है, जिनके लिए बहुत ज़्यादा जानी जाती है, उनके बारे में भी देखेंगे। पहले हम इसका ओरिजिन पॉइंट की बात कर लेते हैं। तो ये ओरिजिनेट होती है दंडकारण्य प्लेट्यू, कहाँ पर? छत्तीसगढ़ में रायपुर डिस्ट्रिक्ट के पास में। ठीक है, फिर उसके बाद बात करते हैं कि ये जो रिवर है, ठीक है, जैसे ये छत्तीसगढ़ से अगर ये रिवर ओरिजिनेट हुई तो ये छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में फ्लो करती है, तो ये छत्तीसगढ़ में अप साइड मतलब नॉर्थ साइड जाती है, फिर थोड़ी देर ईस्टवर्ड फ्लो करके साउथ साइड मूव करती है। तो ये एक तरीके का छत्तीसगढ़ जो प्लेन एरिया है उधर पे सॉसर शेप बेसिन बनाती है, मतलब इस तरीके का सॉसर शेप बेसिन बनाती है। फिर नेक्स्ट बात करते हैं हम, it is one of the major rivers of the peninsular India या peninsula in water potential and flood productivity capacity. It ranks second after Godavari. Godavari भी हमारी ईस्ट फ्लोइंग रिवर है, हमारी लॉन्गेस्ट रिवर मानी जाती है, लार्जेस्ट रिवर मानी जाती है। उसके बाद ये हमारे वाटर पोटेंशियल में और फ्लड प्रोड्यूसिंग कैपेसिटी में सबसे ज़्यादा, मतलब सेकंड रैंक रखने वाली रिवर है। ठीक है, तो इसकी एक स्पेशलिटी हो गई कि ये वाटर पोटेंशियल के लिए जानी जाती है। दूसरी स्पेशलिटी इसकी ये हो गई कि ये फ्लड प्रोडक्टिविटी के लिए जानी जाती है। ठीक है, फ्लड प्रोड्यूस करती है उसके लिए जानी जाती है। फिर बात करें, ये सिल्ट डिपॉजिटिंग रिवर है। ठीक है, यहाँ पर सिल्ट डिपॉजिटिंग रिवर कैसे है कि जैसे हमने बात करी ईस्ट फ्लोइंग रिवर सारी डेल्टा बनाती है, सारे क्या रखती हैं, सारों के पास क्या रहता है, सिल्ट रहता है, सेडिमेंट्स रहते हैं। फिर अगर हम बात करें तो ये रिवर एक ऐसे जोन में फ्लो कर रही है जहाँ पर रिसोर्सेज, और हम बात करें ये फास्ट फ्लोइंग और ज़्यादा पानी वाली रिवर है तो ये पावर रिसोर्सेज भी यहाँ पर एडुकेटली मिलते हैं हमें, इसलिए ये रिवर इंडस्ट्रियल क्लाइमेट वाला एरिया क्रिएट करती है। कहाँ पर? छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में।
ये इसका तीसरी खासियत है और ये हमारी सिल्ट वाली फोर्थ इसकी खासियत है, ठीक है। तो ये कुछ चार बातें थी जो खासियत थी हमारी इस नदी की। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट, ये कुछ इस तरीके से इसका पूरा बेसिन है इस रिवर का, इसको हम डील करते हैं। ये रायपुर डिस्ट्रिक्ट दंडकारण्य प्लेट्यू से हमारी ओरिजिनेट होती है, ठीक है, और फिर ये हमारी छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में फ्लो करती है, जिसकी लेंथ है 857 किलोमीटर। ये छत्तीसगढ़ वाले एरिया में ऐसा सॉसर शेप क्रिएट करती है, जो कि अभी हमने ऊपर बात करी, ठीक है। यहाँ पर एक डैम आ जाता है, ठीक है, ये उड़ीसा वाले एरिया में इसका डैम आता है, जिसको हम कहते हैं हीराकुड डैम। हीराकुड डैम जो है ये लार्जेस्ट स्ट्रेट डैम है, ठीक है, लार्जेस्ट स्ट्रेट डैम है, अराउंड 27.9 किलोमीटर लंबा ये डैम है, ठीक है। Largest straight dam of India माना जाता है इसको। इसके अंदर एक कैटल आइलैंड है, ठीक है। इसको कैटल आइलैंड इसलिए कहते हैं कि क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी कैटल्स हमें मिली थी। ये इसके डैम के वन ऑफ इट्स एक्सट्रीम्स पर प्रेजेंट है। फिर उसके बाद कुछ सिटीज़ जो कि इसमें आ जाती हैं, तो मेजर इसमें सिटीज़ आती हैं हमारी कहाँ की, तो ये आती हैं उड़ीसा की। संबलपुर करके जो जगह है, मतलब ये जो हीराकुड डैम है ये संबलपुर करके जो इनकी सिटी है उसके पास में आता है। एक इम्पॉर्टेंट सिटी सोनापुर आ जाती है, फिर एक इम्पॉर्टेंट सिटी आती है कटक, एक आती है भुवनेश्वर और एक आती है पुरी। ये जो हमारी रिवर है ये यहाँ पर एक फॉल्स पॉइंट क्रिएट होता है कटक के पास में, ठीक है। उधर से ये रिवर सेवरल स्ट्रीम्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है और डिस्ट्रीब्यूट होके बे ऑफ बंगाल में ड्रेन कर जाती है। और वन ऑफ इट्स मतलब उसकी एक डिस्ट्रीब्यूटरी पे पुरी करके जो हमारे इंपॉर्टेंट शहर है वो सिचुएटेड है। तो ये तो हमारा पूरा बेसिन, अगर हम बात कर सकते हैं कि जो स्टार्टिंग से लेके एंड तक किस तरीके का फ्लो है हमारी महानदी रिवर का, उसके बारे में हमने बात करी। नेक्स्ट यही बातें सारी यहाँ पर लिखी हुई हैं, उसको हम एक बार रिवाइज कर लेते हैं। हीराकुड डैम, ठीक है, longest in India straight dam की बात करें तो कहाँ पर है, संबलपुर उड़ीसा में है, महानदी रिवर पर प्रेजेंट है। इसके अंदर एक कैटल आइलैंड भी लोकेटेड है, 857 किलोमीटर इसकी लेंथ है। फिर हम बात करें it enters Bay of Bengal by several channels at falls point and create delta, ठीक है, कहाँ से, उड़ीसा के पास। फिर उसके बाद बात करते हैं ये जो मेजर बातें हम कर चुके हैं। फिर उसके बाद बात आती है इनकी ट्रिब्यूटरीज की। ट्रिब्यूटरीज के सिंपली हमें नाम याद रखने हैं, ठीक है, MPPSC के पर्सपेक्टिव से। सेवनाथ, हसदेव, मांद एंड इब, ठीक है। सेवनाथ से बोला हसदेव, वो मान गया और उसने इब करके हंस दिया। इस तरीके से आप याद कर सकते हैं इसको, ठीक है। राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज है जोंक, औंज एंड तेल। ये कुछ हमारी ट्रिब्यूटरीज हो जाती हैं। मेजर सिटीज़ जिनके बारे में अभी हम बात कर चुके हैं। ये थी हमारी रिवर महानदी। आगे हम रिवर गोदावरी को कवर करेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा। Thank you.